हेलो फ्रेंड्स आई हम 5.4 मिसलेनियस का फिफ्थ कोश्चन करेंगे तो फिफ्थ कोश्चन हमारे पास convert the falling in the polar form फिफ्थ के दो पार्ट हमारे पास first है 1 प्लस 70 आयोटा और 2 माइनस आयोटा का हो स्केर और second part हमारे पास 1 प्लस 3 आयोटा और 1 माइनस 2 आयोटा इन दोनों का हमने polar form में convert करना है ठीक है तो करने से पहले हमें पहले इसे standard form में convert करना होगा जानी x प्लस आयोटा y की form में तो पहले question करते है first part 1 प्लस 7 आयोटा और 2 माइनस आयोटा का square तो यहां मारे पास आजएगा 1 प्लस 7 आयोटा इसका square ओपन का तो 2 का square 4 आयोटा square और यहां जाएगा इसे rationalize कर दिजिए 3 प्लस 4 आयोटा divided by 3 प्लस 4 आयोटा तो 1 इंटो 3 3 1 इंटो 4 आयोटा 4 आयोटा 7 इंटो 3 21 आयोटा 7 इंटो 4 28 आयोटा square दिवाइड में A square माइनस B square ठीक है 3 4 आयोटा प्लस 21 आयोटा 25 आयोटा और 20 आयोटा square आयोटा square माइनस 1 तो नेगटिव 28 डिवाइड 3 square इस 9 और 4 square इस 16 आयोटा square और 3 माइनस 28 इस माइनस 25 प्लस 25 आयोटा और आयोटा square माइनस 1 और 16 क्या हो जाएगा POSITIVE का तो यहाँ नेगेटिव 25 प्लस 25 आयोटा 16 प्लस 9 25 तो 25 कॉमन नेगेटिव 1 प्लस आयोटा डिवाइड बाइ 25 25 तुमारे पास स्टेंडर फॉर्म के आगी नेगेटिव 1 प्लस आयोटा अब इसे हमने पोलर फॉर्म में कनवर्ट करना तो इसकी पोलर फॉर्म हमारे पास क्या होगी आर कॉस थीटा प्लस आयोटा आर साइन थीटा ठीक है नेगेटिव 1 प्लस आयोटा तो हमारे पास इसे कंपेर कर दो एक्स प्लस आयोटा य के साथ तो एक्स की वेल्यू क्या है नेगेटिव 1 और y की value का है मारे पास 1 तो r की value मारे पास क्या होती है root of x square plus y square root of negative 1 का square और 1 का square root of 1 plus 1 तो यह क्या गया r की value root of ठीक है अब हमने theta की value find out करनी है तो उससे पहले हम क्या find out करेंगे alpha alpha की value मारे पास क्या है tan inverse of mod of y by x tan inverse of mod of y हमारे पास क्या है 1 और x क्या हमारे पास negative 1 तो tan inverse of mod of negative 1 negative 1 mod में क्या हो जाएगा positive तो हमारे पास tan 1 की single पे होता है tan 1 होता है pi by 4 पे तो हमारे पास alpha की value हागी pi by 4 लेकिन यह complex number की squadron में लाई करता है x-axis हमारे पास negative है y-axis positive है यह x-axis x-axis negative y-axis positive तो यह second quadrant में लाई करता है तो यहाँ theta की value क्या होती है pi minus alpha तो theta की value हमारे पास क्या आएगी pi minus alpha कितना pi by 4 pi by 4 pi minus pi by 4 is 3 pi by 4 तो हमारे पास theta की value कितनी हागी 3 pi by 4 अब negative 1 plus iota की polar form हमारे पास क्या है r cos theta r को common का लेते हैं plus iota sin theta अब r की value हमने क्या find out की है root of 2 और theta की value 3 pi by 4 plus iota sin of 3 pi by 4 यही उमारा answer तो यहमारा इसका first part complete होता है तो करते है second question second question है मारे पास 1 plus 3 iota और 1 minus 2 iota इसे भी हमने पहले standard form में convert करना है तो rationalize करेंगे 1 plus 2 iota 1 plus 2 iota तो 1 into 1 1 1 into 2 iota is 2 iota 3 iota into 1 3 iota और 3 into 2 6 iota square divide में a minus b और a plus b की identity a square minus b square 3 plus 2 5 iota iota square is negative 1 तो यहां negative 6 हो जाएगा 1 negative 4 iota square तो 1 minus 6 is negative 5 plus 5 iota iota square is negative 1 तो यहां क्या जाएगा 1 plus 4 negative 5 plus 5 iota divide by 5 तो negative 5 को 5 के साथ divide कर दो 5 iota को 5 के साथ तो यह मारे पास क्या होगा 5 के साथ 5 cancel तो negative 1 plus iota ठीक है देखो यह बिल्कूल वही question बनगा जो हमने फर्स पार्ट किया था वहाँ भी negative 1 plus iota था तो negative 1 plus बिल्कूल ऐसे ही फिर इसे solve कर देना जैसे मने पिछला question किया था इसका भी answer वही आएगा negative 1 plus iota की polar form root 2 cos of 3 pi by 4 plus iota sin of 3 pi by 4 ठीक है तो यह मारा 5th question complete होता है next video भी next question करेंगे thanks for watching and subscribe गलो कुर्ज सूँर बोग्त Faculty